धनबाद की प्रतिभावान तीरंदाज खिलाड़ी सुलेखा का ओलंपिक में खेलने का सपना अब पूरा हो सकेगा। तीरंदाज सुलेखा को केंद्रीय खनन और ईंधन अनुसंधान संस्थान की पहल पर स्टील निर्माता कंपनी चंदन स्टील ने गोद लिया है। चंदन स्टील की तरफ से सुलेखा को अगले पाँच साल तक हर महीने बाईस हजार रुपए स्टाइपन राशि दी जाएगी। इसी को लेकर सिम्फर के सभागार में चंदन स्टील के सीएफओ ने सुलेखा को बाईस हजार रुपए के दो चेक प्रदान किए हैं।
सर, जैसा हमने अभी उद्घोषणा उद्घोषित किया था कि सुलेखा कुमारी को मैं समझता हूँ कि ये धनबाद की भूमि से पैदी पैदा हुई पुत्री एक अंतर्राष्ट्रीय प्रतिभा है और एक दिन ये सिर्फ धनबाद नहीं बल्कि पूरे देश का नाम अवश्य रोशन करेगी। और खासकर जो टोक्यो 2020 है उसमें सर आप ये देखेंगे कि इस पूरे देश की निगाहें उस उस वक्त और उस क्षण पे जो है वहाँ जो है सुलेखा को देखेगी। सर अगले पाँच वर्षों तक जैसा कि ऑनरेबल डॉक्टर पी के सिंह ने बताया, हम इसको सपोर्ट करेंगे। बाईस हज़ार रुपये पर मंथ हम इसके खाते में डालेंगे जो कि स्टाइपेंड के तौर पे काम करेगा। देश में कोई भी पुरस्कार अगर ये जीत के आती है तो हर पुरस्कार एक लाख रुपए हम इसको पे करेंगे।
वहीं सिम्फर के निदेशक ने कहा कि सुलेखा की परेशानियों को देखते हुए पैसा जुटाने के लिए इंडस्ट्री से संपर्क साधा गया, जिसके बाद सुलेखा को ये मदद प्रदान की गई।
लोगों ने सुलेखा को ये वचन दिया था कि आपके लिए हम लोग जो संभव है करेंगे, क्योंकि आप राष्ट्रीय स्तर की प्रतिभा हैं, आपको विश्व स्तर पर निखारने की जिम्मेदारी तो हम नहीं उठा सकते, लेकिन एक प्रयत्न करेंगे। मैं अपने को भाग्यशाली मानता हूं कि उस इंडस्ट्री मीट में चंदन स्टील के जो सीएफओ हैं डॉक्टर दीनानाथ सिंह जी, वो उपस्थित थे। उन्होंने कहा कि मैं अपनी बात करूंगा अपनी इंडस्ट्री के ही सीईओ से और हम ये जिम्मेवारी उठाएंगे।
वहीं सिम्फर और चंदन स्टील के सहयोग से सुलेखा खुश दिखाई दी और अपने सपनों को पूरा करने में सिम्फर और चंदन स्टील का शुक्रिया अदा करने से नहीं थक रही।
स्टिल मतलब मुझे लेके एक रास्ता दिखा दिया कि मैं आगे कर सकती हूँ। मैं ये सिम्फर के लिए, अपने डायरेक्टर सर के लिए मैं ओलंपिक में मेडल, गोल्ड मेडल ज़रूर लाऊंगी। मुझे बस वही मेरा फोकस है और कुछ नहीं। तैयारी के लिए सर मैं यहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं जामाडोबा में।
राष्ट्रीय तीरंदाज सुलेखा को 2020 में जापान में होने जा रहे ओलंपिक्स में पदक जीतकर देश का नाम रोशन करने की चुनौती मिली है, जिसे वो पूरा करना चाहती हैं और देश का नाम रोशन करना चाहती हैं। बता दें कि सुलेखा तीरंदाजी प्रतियोगिता में 25 से ज्यादा पदक जीत चुकी हैं। Punjab Kesari Tv के लिए धनबाद से नीरज कुमार की रिपोर्ट।